हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल जी? Welcome back to my YouTube channel. लो जी भाई, फ्राइडे की इवनिंग हो गई है शुरू और फ्राइडे की तो भाई अलग ही वाइब होती है। वीकेंड नहीं भाई, लॉन्ग वीकेंड हो गया जी स्टार्ट। सैटरडे संडे मंडे तीन दिन की छुट्टी भाई, नजारे। ऊपर से कल मैच है भाई, आरसीबी वर्सेस चेन्नई। बस भाई मैं तो सुबह ही उठ जाऊंगा यार, मजा आने वाला है भाई बहुत ज्यादा। तो भाई इस वीडियो में मैं आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन, थोड़ी सी अपडेट्स भी दे दें, कैसा रहा ये हफ्ता, पांच दिन कैसे गए, कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आई या नहीं आई, अगले हफ्ते क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, वो सारी चीजों का एक समअप कर लेते हैं, वीडियो बना लेते हैं ताकि आपको पता चल जाए भाई ये हफ्ता कैसा रहा। क्लियर हो गया जी? तो बात करते हैं भाई, देखो जी Express Entry के ड्रॉ की। क्या इस हफ्ते कोई ड्रॉ आया? आया नहीं आया भाई, ना कोई जनरल कैटेगरी का ड्रॉ आया, ना कोई कैटेगरी बेस्ड ड्रॉ आया। एक्सपेक्टेड था क्योंकि लास्ट हफ्ता इन्होंने भाई स्किप करवा दिया, लास्ट हफ्ते एक्सपेक्टेड था कि आएगा, बट चलो स्किप हो गया भाई। तो ये माना जा रहा था कि हो सकता है इस हफ्ते आ जाए, बट ना जनरल कैटेगरी का कोई ड्रॉ आया और ना कोई ड्रॉ आया आ, हमारा कैटेगरी बेस्ड का। ठीक है जी, तो ये तो भाई Express Entry का अपडेट मैंने आपको दे दिया भाई कि कोई ड्रॉ नहीं आया। क्लियर हो गया जी। अब बात करते हैं भाई स्टूडेंट्स की थोड़ी सी। पंद्रह मई सबसे इंपॉर्टेंट डे जो हिस्ट्री में लिखी जाएगी, पंद्रह मई आई भाई इस हफ्ते। और पंद्रह मई की क्या भाई सबसे खासियत क्या थी इस डेट की भाई? इसका यह था कि जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप वाले कॉलेजेस हैं, अगर आप इसमें स्टडी करोगे, अगर आपकी क्लासेस भाई पंद्रह मई या उसके बाद स्टार्ट हो रही है ना, तो आप एलिजिबल नहीं हो वर्क परमिट के लिए, पीजीडब्ल्यूपी के लिए, पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट के लिए। ठीक है जी, तो भाई ये पंद्रह मई जो थी इसी हफ्ते आई और आप समझ सकते हो भाई क्या हालत होने वाली है। जो छोटे छोटे कॉलेजेस खुले थे, क्या हालत होने वाली है इनको जब इनके लगेंगे ताले, जब स्टूडेंट ही नहीं आएगा क्या करेंगे भाई, ताले लगेंगे और क्या लगेंगे। I hope आने वाले टाइम में भाई एक क्वालिटी दी जा सके भाई, जो एजुकेशन का स्टैंडर्ड है जिसकी वजह से लोग कनाडा में आते हैं उसको इंपॉर्टेंस दी जाए, उसकी अहमियत को समझा जाए। ऐसा ना जी भाई बस आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, पता नहीं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, कोई जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में नहीं सोच रहा, करियर के बारे में नहीं सोच रहा कि भाई बच्चे बुलाते रहो या उनको कैसे आगे सेटल करोगे, कोई है प्लान, क्या ऑप्शन होंगी हमारे पास कि भाई टी जो हमारे पास स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जो टेम्पररी इमिग्रेंट्स हैं यहाँ पे, उनको आगे भाई परमानेंट होने का आप चांस दोगे भी या नहीं? आपने टारगेट तो बना दिया, ठीक है जी, चार लाख पचासी हजार इस, इस साल करने हैं जी, पांच लाख अगले साल करेंगे, पांच लाख अगले साल करेंगे, भाई कैसे?
आपको ये भी तो देखना पड़ेगा कि भाई जो लोकल लोग हैं कनाडा में जिन्होंने स्टडी की हुई है, वर्क लिया हुआ है, उसको आप ऐसे ही जाने दे दोगे? उनके लिए कुछ तो निकालो यार, इतना मत मुश्किल करो, उनके लिए थोड़ा सा अलग होना चाहिए यार, होना चाहिए यार, जरूरी है, जरूरी है। आप कहोगे भाई पीएनपी है, पीएनपी है, यार पीएनपी ना फिर हर किसी के लिए नहीं होता यार, मुश्किल हो जाता है। वो एक पर्टिकुलर, एक स्पेसिफिक का लोगों के लिए, एक स्पेसिफिक कैटेगरी वालों के लिए है। थोड़ा सा और मुझे लगता है भाई जिनके पास कैनेडा एक्सपीरियंस क्लास है, स्पेशली T R zero one two three, उनके पास थोड़ी सी और ऑप्शन होनी चाहिए, स्पेशली जब आपके पास कनाडा का स्टडी एक्सपीरियंस भी है, स्टडी भी है कनाडा की, है ना। देखते हैं जी आने वाले टाइम में क्या होता है क्या नहीं होता। बट हाँ, ये अपडेट भी निकल के आई है भाई, हो सकता है आने वाले टाइम में हेल्थ सेक्टर में जो स्टडी करते हैं इनका वर्क परमिट हो सकता है भाई इनको ड्यूरेशन जो है तीन साल की बजाय ज्यादा का मिले, ये हो सकता है। और जो ट्रेड वाले हैं, क्योंकि भाई हाउसेस बनने हैं, इंजीनियर्स चाहिए, आर्किटेक्ट चाहिए, तो वो तो चीजें होंगी ही होंगी। तो हो सकता है भाई वर्क परमिट पे आ, वर्क परमिट को लेके भाई कुछ चेंजेस देखने को आपको मिले, और देखते हैं भाई क्या होता है क्या नहीं होता। ये भी एक बड़ी अपडेट निकल के आई है, ठीक है जी। एंड बाकी भाई इमिग्रेशन मिनिस्टर साहब ने तो क्लियर कर ही दिया है कि भाई प्रोविंसेस का है, प्रोविंस वाले देखो जी उनके काउंटर पार्ट्स, उनको बोल दिया भाई कि आप बताओ जी, एक प्रॉपर डेटा लेके आओ हमारे पास। अगर आपको लगता है भाई कि इन लोगों की यहाँ पे दिक्कत है और हम ऐसे नहीं ऐसे ही कर सकते हैं, तो आप आओ यार, हम आपकी रिक्वेस्ट कंसीडर करने को तैयार हैं, बट बताओ तो सही कुछ, बताओ तो सही कुछ। अब पिटीशन की बात कर लेते हैं भाई, पिटीशन डाली हुई है जी। अगर आप एक साल का वर्क परमिट, एक साल की स्टडी लेके आते हो तो वर्क जो पिटीशन डाली गई थी भाई उसके हिसाब से कहा गया था भाई दो साल का वर्क परमिट करो जी, अगर दो साल की स्टडी है तीन पांच साल का वर्क परमिट करो, करो। अब यार ये चीजें इतनी इजीली नहीं होती भाई, बहुत सारी चीजें होती हैं। पहली तो बात यही है भाई उनको कंसीडर की भी जाएगी या नहीं की जाएगी, या हो सकता है भाई कंसीडर हो तो किस फॉर्म में कंसीडर होगी, बहुत सारी चीजें होती हैं, है ना। तो लेकिन यह है कि चलो आवाज तो उठी है ना, ये एक अच्छी चीज रहती है, आवाज तो उठी है, है ना, ये चीज अच्छी चीज है, आवाज उठी है। बाकी इसके चलते भाई एक और न्यूज निकल के आई थी कि हो सकता है भाई 2032 तक कनाडा में नर्सेज की, ठीक है ना, more than thirty two thousand nurses and fifty thousand के आसपास भाई पीएसडब्ल्यूज जो हमारे हैं उनकी शॉर्टेज हो सकती है कनाडा में। तो गैप जो है कैसे कवर किया जाएगा? जो स्टूडेंट्स हैं भाई उनको बताओ, उनको समझाओ, जो इतने लोग आ रहे हैं उनको समझाओ, एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ उनके कनेक्ट तो करो यार, कम्युनिकेशन तो रखो कि भाई इस सेक्टर में आओ, हम हमें जरूरत है, हम आपकी हेल्प भी करेंगे, लाइफ में सेटल होने में भी, लाइफ अपॉर्चुनिटीज भी हैं, करियर अपॉर्चुनिटी सब कुछ है भाई, सब कुछ देंगे, पैसा भी कमाओगे, कनाडा की हेल्प भी करोगे, तब जाके मजा आएगा यार। हवा में बातें क्यों कर रहे हो, हवा में बातें ना हो भाई कि आज अपडेट दे दीजिए कल दे दिए, एक भाई प्रॉपर सेशन रखो, ठीक है, मैं कहता हूं तीन घंटे का, चार घंटे का, ठीक है, प्रॉपर प्लानिंग के साथ भाई ये चीज ऐसी होनी, ये चीज ऐसी होनी है, है ना। I know भाई एफर्ट्स हो रहे हैं, बट उस चीज को मुझे लगता है थोड़ा ऑर्गेनाइज वे में होना चाहिए, उसके लिए टाइम लगेगा। बट हाँ, fingers are cross, let's hope for the best कि भाई जो हो अच्छे से हो, जल्दी हो जाए बस। इससे पहले लोगों के भाई वर्क परमिट एक्सपायर हो जाए, उससे पहले जल्दी हो जाए बस, राइट। और इसी को चलते भाई एक और चीज भी आ रही है सामने कि अभी ये माना जा रहा है कि भाई जो एक्सप्लोइटेशन है ना स्टूडेंट्स की, पीक पे है भाई इस टाइम पे, पीक पे है। क्या करें बच्चे यार, पहले तो स्टडी के लिए भाई चालीस चालीस पचास पचास हजार लगा दिया, उसके बाद जॉब नहीं मिली क्योंकि कोई बात ही नहीं कर रहा ना जॉब के लिए, तो उनको क्या बोला जा रहा है कि भाई वो उस सेक्टर में बस काम कर लो कि भाई बस पीआर मिल जाए। पीआर भी इजी नहीं है, करते करते भाई कोशिश करते करते कुछ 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 लोगों के तो भाई वर्क परमिट एक्सपायर हो रहे हैं। जब वर्क परमिट एक्सपायर हो रहे हैं तो ऑप्शन उनके पास क्या बचती है भाई, पेड एलएमआईए। वहां पे एम्प्लॉयर्स फायदा उठा रहे हैं, बीस हजार में बेच रहे हैं जी, तीस हजार में एलएमआईए बेच रहे हैं, बच्चों को लेनी पड़ती है भाई, वरना कनाडा छोड़ के जाना पड़ेगा। फिर वहां पे पे करते हैं, पहले वहां पे पे किया स्टूडेंट्स को चालीस पचास हजार फीस के लिए, उतना कमाया नहीं होता, इन्फ्लेशन रेट इतनी ज्यादा है भाई, उतना सेव नहीं किया होता, फिर आ गया खर्चा और एलएमआई का तीस पैंतीस हजार और लगा दिया। जस्ट इमेजिन यार, एक लाख डॉलर हो गया भाई, एक लाख डॉलर इंडिया में देख लो आप कितना बन गया, साठ लाख के आसपास। समझो भाई चीजों को यार, समझो भाई। उसके अलावा भाई देख लो जी, आपको पता ही है भाई पेड जो है ये फेक पेरोल चेक चला रहे हैं भाई कि हाँ जी हमारा एक्सपीरियंस भाई किसी भी फील्ड में दिखा दो, कंपनी वाले भी कहते हैं हम भाई आपसे इतना पैसा लेंगे, पेरोल आपका चला देंगे जी, आप चाहे आओ मत आओ, कुछ और काम करते रहो, पोजीशन दिखा देंगे जी, आपको एक्सपीरियंस दे देंगे, आप पीएनपी में लगाओ कहीं और लगाओ अपना एक्सपीरियंस, आपकी पीआर हो जाएगी। बताओ यार, ये सब चीजें भी हो रही हैं। तो भाई स्ट्रिक्ट रूल्स बनाने पड़ेंगे, वेरीफाई चीजों को करना पड़ेगा और अच्छी खासी पेनल्टी होनी चाहिए ऐसे लोगों की अगर पकड़े जाए तो, ताकि दूसरों की भाई दूसरों को सबक मिल सके कि भाई ऐसा करने पे क्या होगा, ठीक है ना। तो इन चीजों पे भाई अच्छे खासे कानून बनने चाहिए। जो इतना लीनियंट सिस्टम बना रखा है ना भाई, मुझे लगता है कि ऑर्गेनाइजेशन तो अच्छी करनी पड़ेगी भाई, वरना दिक्कत हो जाएगी, वरना दिक्कत हो जाएगी। बाकी उसी के चलते भाई बैकलॉग और टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेशंस कितनी है कनाडा के पास, वो हमारे पास भाई अपडेट्स आने वाली हैं बहुत जल्दी, जैसी आएगी आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे, ठीक है ना। बाकी मैं प्रोसेसिंग टाइम को लेके भी आपको थोड़ा सा अपडेट कर देता हूं। Visitor visa India 28 days, Pakistan से अगर आप अप्लाई करते हो भाई कनाडा के विजिटर वीजा के लिए 93 डेज, वहीं पे वर्क परमिट भाई India 21 weeks and Pakistan भाई 38 वीक्स।
ये चल रहा है जी। और I think study का 15 वीक्स चल रहा है आज की डेट में। तो ये सब चीजें भाई थोड़ी बहुत ऊपर नीचे चेंज हो रही है। कनाडा पीआर की एप्लीकेशंस में ज्यादा प्रोसेसिंग टाइम में चेंज हमें देखने को नहीं मिला भाई फिलहाल। बट हाँ, आने वाले टाइम में क्या होता है क्या नहीं होता ये देखना बहुत इंटरेस्टिंग होगा। एक्सपेक्टेड है भाई कि नेक्स्ट वीक कनाडा पीआर का ड्रॉ आ जाए, जनरल कैटेगरी का ड्रॉ आ जाए, कैटेगरी बेस्ड ड्रॉ आ जाए। कैटेगरी बेस्ड मतलब तो समझ आ गया होगा अब तो आपको, आप भी बहुत स्मार्ट हो गए अब। French, health, agriculture, trade, transport and and STEM, ठीक है। तो ये हमारी छह कैटेगरीज हैं। Let's see guys अगला हफ्ता कैसा रहता है कैसा नहीं रहता, बट हम आपके सामने हाजिर होते रहेंगे, अपडेट्स आपको देते रहेंगे, क्योंकि आप फैमिली हो भाई, आपके साथ डिस्कस करना बनता है। आप भी भाई सपोर्ट करते रहो चैनल को। See you next time, we are topic on discussion. Till then stay calm, अपना ध्यान रखना, एंजॉय करो यार वीकेंड जितना आप कर सकते हो। कल मैच जरूर देखना भाई, आरसीबी वर्सेस चेन्नई। हम सपोर्ट कर रहे हैं भाई आरसीबी वालों को, जीतेंगे कल आरसीबी, मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है जी। और प्लेऑफ में खेलेंगे वो, ठीक है, चौथे नंबर की टीम होगी। देखते हैं भाई क्या होता है क्या नहीं, में तो बहुत कुछ हो जाता है, अलग कह तो कुछ भी सकते हैं, राइट। तो देखते हैं भाई क्या होता है क्या नहीं होता, बट हाँ आप अपना ध्यान रखो एंड सारी चीजों को समझो, एनालाइज करो एंड अकॉर्डिंगली अपनी लाइफ में आगे डिसीजंस लो, राइट। चलो guys, see you next time video topic and discussion. अपना ध्यान रखना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, have fun, bye bye.